मैं हिंदु धर्म ग्रंथों के किसी भी आदेश का समर्थन की बल इस आधार पर नहीं करता कि वह शास्त्र की आग्या है इसी तरह मैं कुरान की किसी बात को भी इसलिए नहीं मान सकता कि वह कुरान में लिखी है प्रतेइक बात कसोटी पर कसी जानी चाहिए प्रतेक धर्म के प्रतेक नियम को बिवेक के इस यूग में पहले बिवेक और ब्यापक न्याय की अचूख का सौटी पर कशना होगा तभी उन पर संसार की श्विकिर्ती मांगी जा सकती है किसी भूल का समर्थन संसार की समस्त धर्म गरंथों में किया गया हो तो भी वह इस नियम से मुक्त नहीं हो सकता हजारों साल पहले जब कुरू शेत्र में युद्ध हुआ था तब अर्जुन को जो शंका होई थी भगवान ने उसका निराकरण गीता द्वारा किया था लेकिन यह कुरू शेत्र का युद्ध हमारी मन में सदैव चलता रहता है और चलता रहेगा और हमारी अंतरात्मा अर्थात एग्वेश्वर स्रीकृष्ण जीव रूपी अर्जुन को दिशा का भ़ान करानी के लिए सदा मिलते ही रहेंगे तथा सदा ही आशुरी संपत्ती रूपी कौरवों की हार और दैवी संपत्ती रूपी पांडवों की विजे होगी अनको शांद रखना चाहिए या ठीक है कि किसी के भैसे अंतर प्रेड़ना को दबाए नहीं रखना चाहिए अनको शांद रखना चाहिए